वक्रतुंड महाकाया कोटि सूर्य समप्रभा निर्विग्नम कुरुमे देवा सरवकारे सुसरवदा सरवकारे सुसरवदा आदर ने मित्रहरू साधर नमस्कार हमरी इमेज चैनल टेलिविजन का माध्यमाट नित्य सुभ साधना सुभ विहानिको शुभ परसंगमा नित्य निरंतर चिंतन को धारा प्रभाहित भहरे कोच ग्यान साधना जीवन को सवेबंदा विशिष्ट साधना हो तो गीता को महत्यपण स्लोक हरूला लियराहमे निरंतर चिंतन गिरिड़े का छो उना तो गीता आपेमा महत्यपण ग्रंथो शर्वो पनिषदो गावो दोगधा गोपालन अंदना गीता का हरेक सब्द हरू हरेक पद हरू हरेक बाक्य हरू हरेक स्लोक हरू हरेक अध्याय हरू आपेमा महत्यपण गंगा जल चाहे गंगा जल शिंगो गंगा होस् चाहे गंगा जल सानो एक थोपा एक बूद किन नहोस् तो आप इमा पूर्ण चा पवित्र चा भरेको जस्ते गीता का प्रतेक स्लोक हरू प्रतेक पद हरू बाक्य हरू अक्षर हरू आप इमा दिभ्य चान। गाइड गरना सक्षन, सजुलो बनाइदेना सक्षन जीवन लाई, त्यस्ते के स्लोक हरू को चैन गरेडा निरंतर यो ज्यान को साधना भेरेको छा। कर्म तो गरनेई पर चा तरह कर्म गरने बेलावाई ज्यान पूर्वक कर्म गरों। ज्यान का साथ, चेतना का साथ, स्पस्त अवधरना का साथ, अना सक्ति का साथ, सरधा का साथ, इस्षुरारपित भाव, सरधा पुर्ण भाव। तद भावना भावित भैरक गरिये को जुन कर्म हो तो कर्म मुक्ति का लागी सहायक होंच तो कर्म मुक्ति गामी हो तो कर्म मुक्ति को आधार हो मुक्ति को जग हो तर आशक्ति का आधार्मा अहंकार का आधार्मा स्वार्थ का आधार्मा अज्ञान का आधार्मा गरिये का स कर्मयोक्ता के मतलब के वंचन मतक कर्मयोक्ता के मतलब विद में आपने योग समाय का राजयोग सम्माय को छाण आपने अनेक प्रकार कायोग हो सबय योगला सम्मान चा तरह एक दमई बुजनुपने को राख्या चा बने हरेक योग को बीच मा एक प्रकार को सुछम अंतर सम्मंध चा और त्यों सुछम अंतर सम्मंध ले ने एक अरकालाई एक परिपूर्ण ता प्रदान गरेको चा इस सुछम सम्मंध हरूने एक अरका पर ऐसको जय आवस्ठाचों जय पर अबस्था भिया उसलेए आपवने पर रहा मा है ज्ञान भाप आपका साथ जेतना का साथ उदार दिश्टी का साथ दिभ्य भाप का साथ घिता को इस्पश्ट भाषा अनासक तीभापका साथ उल्ले करता अधर बंगर्ने पर चैब आप गीता को पहिलो स्लोक यहार को श्मु निवेदर्रघर्वाचाहतु इमं विवष्वतेयोगं प्रोक्त वाह नमन्ब्ययं विविश्वान मन वे प्राह। मनौरिछ्वा कवे ब्रवी direction. चतर श्ग्यान कर्म सन्याश्योक, पहिलो स्लोक। एसको कोमल गीता अग्ही अभ्यययो योगा मैले स्री सुर्यमा कहें सुर्यले मनुमा त्यस्तयी उनले इछ्वाकुमा कहें गीता को चतुर सद्याय सुरु हुँचा शरी भगवानु बाचा भगवान शरी किष्ण भन्नुचा कि भन्नुचा इमं विवस्वते योगं प्रोक्तवाहनम अभ्ययं विवस्वान मनवे प्राहा मनुरिछ्वा कवे ब्रवीत मित्रुड सारी योब रहस्य पुरुनाजा भिचित्त्र चा सोचे रेपनी सोचन न सकीनी बुजेर रेपनी बज्रु न सकीनी कलपना गरडपनी कलपना गरणी हजारो जीवा वैक हषेसना गली बढ़न गरड़े पन सब्देना भनय को जस्तेए आमरी ग्यान परंपराच ज्यान को धारा अनंत शामित्र हढों अनंत धारा छों साम बेद भयो अथरबा भयो और फेर तसके अपने अच्छों और बेद आए अच्छों अच्छाए और को कि शुकत बिकास ने गरिओ उपनिष्टक्राज़ गरदा पुराण को विकास वहो इस सभी कोराम मित्रहुर बेद लाई चार बेद चार उपबेद भने ता पनी अंत्य मां गर फिर शास्त्रहले के बनाच valdr अनथा वै बेदा याने कि बेद अनन्ता छा बेद अनन्ता छा भन्न को अर्थे के होते मित रड़ू इसको दूट अर्था लाग चन यह उटा दार्शनिक अर्थे के वने अनन्ता वे बेदा बेद अनन्ता छन अर्था अध ज्यान अनन्ता छा ज्यान को आई हुदेना ज्यानको आरमब हुदेन ज्यान को अंते हुदेना ज्यान'tah हुदेना ज्यान को अथा हुदेना ज्यान को इती हुदेना wisdom has infinite process it has no beginning point and ending point पर चांच में प्रुद्स समों्हारत को भिखते फॉर्पेर लिट प्रेच चिंग को भुज्ब हो ब्रबाईट भ को शृर्ष्ट के को अधॉत जब जब नयानिया शर्ष्टी हुँच जब जब श्रिष्टी को क्रम हुँच ते वह बेला में फेरी बैद हुँच अनि ते बेद भने के ज्यान हो ते ज्यान भने के फिर बेद हो हरेक नया स्रिष्टी मा फिर ज्यान ग्यान को धारा हो ते कुराला आजे हां भगवान शरी किष्ण अर्जुनला भनुचा हेर जुन यही ग्यान यही योग को सिक्छा मैं ले शुर्य लाई दें शुर्य ले आपना पुत्र मनु लाई दे मनु ले फिर इच्वाकु लाई दे यही ज्यान को धारा निरंतर प्रबाहिचा मित्रहरू सामान्य सब्दा वलीं मा भननौ पर्दा पदा वली की बननी शुर्य भने कौं भwnतिक शुरूप हो जले ताप दिन्च, जले प्रकाष दिन्च, जले उजालो दिन्च, आमेले तेला मतर भुतिक स्थूल रूप मात रहेना लोगी गुरूप मी चाh शुर्य भने को बहुतिक रूप मात रहेना शुर्य भने को दिभ्य रूप मात रहेना शुर्य भने को सुच्म रूप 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 पुर्ण परब्रह्म सरुप पुरुसोत्तम भगवान श्री किस्टन ले यो ज्यान यो योग को ज्यान यो चेतना यो दिभ्य ज्यान श्री सुर्य लाइदिन भयो सुर्य ले आपना पुत्र मनु लाइदे मनु लाइदे मनु लाइदे क्यार को धारा कस्तो अनंत चा कस्तो दिव्य चकस्तो अधभुच्छ कस्तो रहस्य में चा जुन कुराला हमेली स्थूल रूप में हिरी रेका चाँ त्यों हामरो आखाले स्थूल चा तर त्य बास्तमा इस्थूल चे नौ शुच्वाचा यारी कि विश्व भ्रह्मांड में असता कईयो कुरार चनु जुन हामरो सोचाई बंदा हमरी विवेचना बंदा हमरो कलपना सकती हमरो तरक सकती हमरो बैज्यानिक बिश्लेशन भंदापनी माथी चनु यहो अननत ज्ञान को धारा ते कुरालाई भगवान स्रीक्रिक्ष्ण यहां भन्नूंच इमं विवस्वते योगं प्रोक्तवाहनम अभ्ययं विवस्वान मनवे प्राह मनु रिच्वाक अवे ब्रबीत यसे लाई अगी अभ्यययो योगा मैले श्री सुर्यमा कहें सुर्यले मनु मात्यस्ताई उनले च्वाकु मा कहें मनु लाई संता हमी मनु का संतान हो रमी तरहले जो चौध हो मनु को रुपा खोरे कलपना गरिय कुछ यह हम्रों करणाली अंचल को मानम काली कोट को मानम में मनु को जन्म भयको हो भन्नेपनी इतियास का कुराहरु यहां आयरेकासन यानि कि जो मनु को संतान हो तेहे नहीं मानब हो र्युग्ज्ञान को धाराय मनु बाटा हुँ देई इच्छाकू यानि कि भगबान सिर नगरान चाहांचू और मनु महराज को आई विर भाब भयको अपत्रण भयको यह पवितर देश नेपाल का हमी बाशिंदा हो वन्ने यह गोर्व को अनुभुति होस वन्ने पन निवदन गरन चाहांचू और ज्ञान को अनंत धारामा आयमी पने समाहेत हों आयमेले अपने न देखे हों और मनु ने वे बाशना को अनुभुति बाश् साथ मुवदन यह गवितर भीक। लेश जब हों और मनुभुति वे भीक।